मैं नाम सकीरा है, मैं लीफ स्कूल में पढ़ती हूँ, ग्रेड शेक्स में हूँ, मैं सुबह आई थी, स्कूल जैसे आगई, उन लोगों ने मुझे बाहर कड़ा कर दिया और कहा कि यही कड़ी रो पर अंदर ले कर गए और पर मुझे कड़ा कर दिया, तीन-चार गंट में वहाँ पर कड़ी थी यह आपने फीस नहीं लाया, वजिरी तालीम से मतालवाए की स्कूल के प्रेंसिबल मेडम शेनास से पूछे अगे मताबग चिन देद से पैसे पाते वे खुदा मेडम शेनास प्रिंसिपल चकमादा, दा दा मखक न दे भी हैविरी टिक न दे, माशूमान टाचर काई, दे रेगें ते, दे फीस तवजे बार दो लेवाँ बार, और तार चरेकल, जनी तार चरेकल काई, दा मुकमल ब पिंजोज़ रश्पक न दे पाते चरेकल, पड़ ये टिकन दे, दे स्कुल न रेक्राइमंट दे टिकन दे करे, दे स्कुल दे करे, माशूमान पा दे फीस ता पार पचुप वखी, तार चरकाई, दा मालूर दा सार आगल वा द्रेगें ते बार दो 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 अब दिए वजग फिस खुमातर कार। मा बफिस फरकाव कना फिस खब फिस लंबा 14 चाल रसी दुने नवर काई दे तो पाखवान दा तरीकादा चाल रसी दुने दूने पैसे शब बद फिस खब ता ता तर्चर कोल वली दाले पकम गान उन तर्चर करें दा बालेट नोर्स कुल नम ते बरत वाली खुच द दी प्रिंसिपली रडिश्टेशन मनसूफ शी दी कम जोलम नन करदे जियाते करदे दा मंगा पा मेडिया बंदे खकार को खलको ता और दी खिलाब ट एक्शन वाज दिंग दाग मुताले बादा जमान नम दे जाहिद ली आव मेड पलिप स्कुल की बहद सियत अड्मनस्टेटर कार कुमा दी मुंगा पदी वजन नी तार्चर कुडी तर्चर दी तवई ची आगा मुंगा दी उमदास अबाशू दी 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 फीस मसलवा दी दौम याश्त फीस ची दी दागी बावजू च जर्च मावड़ सर जडिया जो इने तक फ़स्प कार। मुंग चर्तम दासे स्टुड़न्ट लगन निशू और कोले वले चे दा अदारा दासे अदारा दा ची दे कि बता खलको ता हफस वर के पड़े पाराद ची दा काबिल शीची दी तब अकल आओ तगव देजीन स्टाट कीगी जो मुंग तोल मसाला दा फीस दा जून दा जुलाई दा माई मिसाल तुर्माई दा चुट्यान ची कुम की सूची संग दीवए दी दा चुट्यान फीस बिलकुल मुंग ने दरा कड़ एजी घुलाई देजी माई मेश घुलाईओ सा छिवए देड़ान दा कौछों देवप साम्र दी अगी तो दीवड़ा ची किया घूलाई टूलाई लून पर तेलफों नो टूलाई दीवए अर अधर नियो सीस बांदेग ज़ंग ता दासो दा दा भीसुना बराभर के अ्यवत्य वारोग थेते हैं, तो जलें, रहा है जो ब्रु बारोगे साक्राव में लेजिए बना, खत एलेज जड़े रहा है, पास प्रेश एला है? यहा थार प्रावानिका तो आइसे झाले? कि अभी उसमख के रोर में यौरा अगली फखरी आलम वी दा खबर की चिदा माचूए बार द्रोल द्रेंगर के ना ना बार ना मुंग जान सर के नौ बाके दा चिकम देनो यवाज दानी नौरं कसानो ब्यादा मारा वस्त जान सर में के लिए लड़ देवर देर तचिजरा उन्जब या डूम बे बाहर अगेंटा वालाणों जमा कजन सुदा आब या का का माता हुई तरह जहूर रहमद अर्फखेल मेरा नाम है और सुसाइटी फार दे प्रिटेक्शन आफ दे राइटस आफ दे चाइल्ड स्पार्क का डिस्टिक सीर सी का डिस्टिक कोडिनेटर हूँ अभी जो वाका च 4-7 के एक स्कूल निजि स्कूल में वाका पेश आया है कि बच्ची को फीस ना लानी की ज़ज़के सीर से बाहर निकाला गया बलकि उसे स्कूल से भी बाहर निकाल दिया गया। और तकरीबं डिर दो गहंटे को बाहर खड़ा किया गया सजा के तो पे This bead Max मैं यह कहना चाहता हो सबसे पहले तो मैं यह अर्श करना चाहता हो के अक्सर स्कूलों में यह मसला है प्रवेट, नीज़ी स्कूलों में कि बच्चों को स्कूल नंने की वज़ा से यान उनको किलासों से बाहर निकाल दिया जाता है और सजा के तोर पोब गंटों धूप पे और बाहर जगह पे खड़ा किया जाता है यह एक ib you set होने में जो पशूर के हुआ है अज Lazar थिता भाहर है और ऑद सब्लो एक पहर आप कर रहे हैं और चाइल राइट्स की भी आप वालेशन कर रहे हैं इसे हवाले से ठीक ठाक कवानीं मुझूद हैं खाबर पुफ्तुनफा के हवाले से भी यहां पर है कि चाइल प्रोटेक्शन एंड विल्फर एक्ट दोहजादस जो है उसमें भी बच्चों को जहनी और हैं और उनके खिलाफ ठीक ठाक एक्शन लेने के सफारशाद भी हैं तो इस बच्ची को जो निकाला गया स्कूल से और फिर उसको घंटो बार खड़ा किया गया मैं समझता हूं कि इस स्कूल ने मैपल लीफ जो स्कूल है चासदा में मर्दान रोट पे उनने ठीक ठाक वाल इस तरह है कि पश्टून कल्चर की भी खिलाफ है कि एक बच्ची जो छटी किलास में पढ़ती है और उसको नहीं सिर्फ आपने इस किलास से बाहर निकाला बलकि स्कूल से बाहर पर स्कूल का मुखफ यह है स्कूल वालों का इंतजामिया का कि हमने कई बच्चों को बाहर नालाने की वज़े से बाहर निकाला उनको बाहर खड़ा किया गया है और इस बच्ची को फिर स्कूल सी भी बाहर निकाल के खड़ा करने पर मुझमूर किया गया है आज कर जो हालात है आप देखें सोशल मीडिया पर मीडिया पर जो हार है बच्चों के हवाले से काफी वा मतलब होगी समझते हैं कि बच्चा हमारा स्कूल में ने स्जफ पढ़ रहा है बलकि बच्छे की वाइलेशन की है कि उसको जहनी टार्चर दिया गया है बलकि उसको सेकेरटी के हवाले से भी एक ठ्रेट्स का सामना करना पड़ा है कि इसकूल से बाहर निकल का खड़ा गया गया घंटो घड़ा किया गया बच्ची मजबूर हुई है कि उसने अपने कजन को या अपने घरवालों को फून किया है और फिर वो उनको लेने के लिए बाहर आए हैं तो मैं समझता हूं कि स्कूल ने बहुत खलत काम किया है और जो पिशावर बोर्ड है एजुकेशन का उस उनको भी इस हवाले से एक्शन लेना चाहिए और गर्वर्मेंट ने डिस्ट्रिक जो कमिशनर है डी सी जो है उनको भी प्रिवेट स्कूल के हवाले स इसे एफार्टी दी है और उनको ख्यारात दी है कि वो ऐसे किसम के वालेशन जो बच्चों के खलाफ होती है तो उस पर वो बाकादा एक्शन लें तो मैं डिस्ट्रिक जो डिप्रिक कमिशनर है उन से भी दर्खास करता हूँ और बोर्ड से भी मैं दर्खास करता हूं इंत